Hello friends, cooking with Poonam Sangwan के चैनल पे आप सभी का स्वागत है। मैं आज बनाने जा रही हूँ गेहूं के आटे में एक कप दूध डालकर बहुत सॉफ्ट और स्पंजी रस भरे gulab jamun. तो आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो gulab jamun बनाने के लिए सबसे पहले चाशनी बनाएंगे। तो चाशनी बनाने के लिए यहाँ पर गैस के ऊपर पतीला रख दिया है और पतीले में दो कटोरी चीनी डाल दी है और जिस कटोरी से चीनी डाली है उसी कटोरी से दो कटोरी पानी डालना है। और चाशनी यहाँ पे एक तार दो तार की नहीं बनानी, हल्की सी चपचपी बनानी है। तो चीनी मेल्ट होने के बाद में अब इसमें डाल देंगे दो हरी इलायची। हरी इलायची डालने के बाद में अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा फूड कलर। अगर आपके पास केसर है तो केसर डाल सकते हो। तो चीनी मेल्ट हो गई थी। चीनी मेल्ट होने के बाद में अब इसको पाँच मिनट तक अच्छे से उबाल लेना है। पाँच मिनट तक उबालना है। तो पाँच मिनट हो गए थे उबलते हुए चाशनी को। तो अब इसको चेक कर लेते हैं। तो हल्की सी चपचपी सी चाशनी बनानी है। तो देखिए अच्छे से इसमें तार नहीं बन रहा है, चपचपी चाशनी बनी है। तो अब गैस को बंद करते हैं और ढक के साइड में रख दिया है। तो अब गुलाब जामुनों के लिए डो बनाएंगे। तो अब यहाँ पर लिया हमने एक कटोरी गेहूं का आटा और जिस कटोरी से गेहूं का आटा लिया उसी कटोरी से एक कप कटोरी मिल्क पाउडर लिया है। मिल्क पाउडर आप कौन सा ब्रांड का ले सकते हो। मिल्क पाउडर लेने के बाद में अब इसमें डाल देंगे आधी चम्मच इलायची पाउडर और दो चुटकी बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर और इलायची पाउडर डालने के बाद में अब इसमें डालेंगे तीन चम्मच देसी घी। घी यहाँ पे पिघला हुआ लेना है। घी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद में अब मुट्ठी बांध के देख लेंगे, अच्छे से मुट्ठी बंध रही है। तो अब लेंगे दूध। दूध यहाँ पे हल्का सा गर्म दूध लेना है, ठंडा दूध नहीं लेना है। हल्का सा गर्म दूध में अब अच्छी तरह से डो लगा लेंगे। तो डो यहाँ पे ज़्यादा सॉफ्ट, ज़्यादा हार्ड नहीं लगाना है, हल्का सा सॉफ्ट डो लगाएंगे। जैसे रोटियों का लगाते हैं उससे थोड़ा सॉफ्ट डो लगाना है। तो डो अच्छे से लगा लिया है। तो हाथों के चिपक रहा है तो इसमें मिल्क पाउडर डाल रहा है, डाल रखा है, तो इसलिए हाथों पर भी चिपक रहा है, तो इसलिए थोड़ा सा घी लगा के मल देंगे। तो घी लगा के अच्छे से मल दिया है। दस से पंद्रह मिनट के लिए ढक के रख देंगे। तो दस से पंद्रह मिनट हो गए थे डो को रखे हुए। तो अब दोबारा से मल लेंगे और हाथों पर अच्छी तरह से घी लगा लेंगे और घी लगा के फिर से दो एक दो सेकंड और मल लेंगे। तो अब इस gulab jamun के लिए बॉल बनाएंगे। तो आप हाथों पर घी लगा के और अच्छे से छोटी छोटी बॉल बना लेंगे। तो आप जिसे आकर के छोटी या बड़ी बनाना चाहते हो वैसे बना ले। तो यहाँ पर मैं मीडियम साइज़ की बनाई है। तो सभी gulab jamun के बॉल बना के तैयार कर लेंगे। तो अब गैस के ऊपर तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल को ज़्यादा गर्म नहीं करना, हल्की सी गर्म होने के बाद में एक छोटा सा gulab jamun डाल के देख लेंगे। तो अच्छी तरह से बबल से उठ रहे हैं। तो अब गैस को बिल्कुल स्लो कर देना है। तो तेल अच्छे से गर्म हो रहा है। तो अब इसमें गुलाब जामुनों के लिए बॉल बनाई है, वो दोबारा से ऐसे हाथों के ऊपर रोल करके फिर से तेल में डाल देंगे। और तेल में अच्छी तरह से डालने के बाद में अब तेल में छलनी से नहीं हिलाना है, चम्मच लेके और चम्मच से साइड कर तेल को चला देंगे और हल्का हल्का धीरे धीरे से इनको पलट देंगे तो फटेंगे नहीं। तो ज़्यादा डार्क नहीं से डार्क कलर नहीं लाना है, हल्का सा gulab jamun जैसा लाना है। अगर आपको ज़्यादा कलर ज़्यादा सेक लोगे तो काला gulab jamun भी बना सकते हो। तो हल्का सा अच्छी तरह से तेल को ऊपर कर डाल के अच्छी तरह से सेक लिया है। तो हल्का gulab jamun जैसा कलर ला आने तक सेक लेना है। तो यहाँ पे अच्छे से gulab jamun जैसा कलर आ गया है, तो अच्छे से सेक लिया है। चम्मच से ऊपर से तेल डालोगे तो अच्छी तरह से चारों तरफ से अच्छे से सेक जाएंगे, तो कच्चे नहीं रहेंगे। तो अब गुलाब जामुनों को चाशनी में डिप कर देंगे। तो चाशनी हल्की सी गुनगुनी सी है। तो अब चाशनी को दोबारा से गैस के ऊपर रखेंगे। तो सारे gulab jamun डाल दिए हैं और एक उबाल ले आएंगे। हल्का सा उबाल उठने के बाद में गैस को बंद कर देंगे और दो से तीन घंटे के लिए गुलाब जामुनों को ढक के रख देना है। दो से तीन घंटे हो गए थे गुलाब जामुनों को अच्छे से गुलाब जामुनों में चाशनी भर गई है। तो अच्छे से gulab jamun रस भरे बन गए हैं। तो gulab jamun बन के रेडी हो गए हैं। तो आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो कमेंट्स करना।